नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल में आज ये इसी करण का फिप्त लेक्चर हम देखने जा रहे हैं इसके पहले हमने चार लेक्चर में हमने सारी सरकीटे देख ली थी और उसमें LCR सरकीट का एक इंपोर्टन टोपिक रेजोनन्स छूट गय है पैसे बताते हुए बहुत खुशी हो रही है कि वीडियो लेक्चर आजकल काफी है फेल रहे हर सीटी के बच्चे देख रहे है यह तक कि कोटा सीटी के बच्चे भी ये वीडियो लेक्चर देख रहे है ये आप सब की मदद के बिना तो ये पुसिबल था ही नहीं सबका दिल्शे शूक्रिया, थेंक यू, सब बच्चे जो ये वीडियो लेक्चर देख रहे हैं, खुब खुब आवार आप सब का, भगवान से मेरी तो यही प्रात्ना है कि जहां पे भी आप चाहो, वहां पे आपको एड्मिशन मिल जाए, गर मेडिकल वाले बच्चे देख रहे तो यही प्रात्ना करूगा कि एम्स, या तो कोई अच्छी गवर्मेंट कोलेज में आपको एड्मिशन मिल जाए, और अगर जेई वाला बच्चा देख रहा है, तो IIT, NIT में उसका एड्मिशन हो जाए, यही भगवान से प्रात्ना, चलिए देखते रेजोनन्स किया रहे चलो, यहाँ पे देखो, तो होता यह है कि थोड़े फेजर डायग्रम पेले देख लो, चलो, तो यहाँ पे हमने पिछले लेक्चर में भी बात की थी कि आप एक काम करो, करन का फेजर यहाँ पे ड्रो कर लो, अब R, L और C के वुल्टेज के फेजर के से ड्रो करने, यह त यहाँ पे V, L, यहाँ पे V, C, और हाया न, फिर नेट वुल्टेज के से लिखते थे, नेट वुल्टेज जैसे लिखते थे, V, NET, इक्वल टू, अंडर रूट, यह हो जाएगा, V, R, स्क्वेर, प्लस, V, L, माइनस, V, C, का स्क्वेर, आपको याद हो तो, अगर आपने आगे के लेक्चर नहीं देख रहे, देखे तो पहले वो देख लो, अच्छे से समझ में आ जाएगा, यह तो दोनों अपोजिट डिरेक्शन में ही है, तो बड़े मेंसे छोटा सब्रेक कर लो, मानलो यह V, L बड़ा है, V, C, छोटा है, तो V, L, माइनस, V, C, और R का जो रिजल्टंट आ रहा है, वो अपना नेट वोल्टेज होगा, मानलो कभी अगर ऐसा हुआ कि V, L और V, C दोनों सहीम हो गए तो, सोचो जरा, मानलो कभी ऐसा हुआ कि V, L और V, C, अगर यह दोनों ही सहीम हो गए तो, वो कंडिशन हो जाएगी, रेजोनन्स की कंडिशन, अगर यह दोनों ही सहीम हो गए, तब तो यह दोनों एक दूसरे को काट देंगे, तब तो नेट वोल्टेज पूरा रेजिस्टेंस को ही मिलेगा, वो ही तो रेजोनन्स है, वो कंडिशन में यह हो जाएगा कि एक बात, एक और बात, आप सुचो, अगर मानलो, छेड हम लिखते थे नेट इंपिडन्स, या हम एसे लिखते थे, नेट इंपिडन्स, आर स्क्वेर प्लस, एक्सल माइनस एक्ससी का स्क्वेर, रहाया न, मानलो कभी एसा हुआ कि एक्सल और एक्सी दोनों सहीम हो गए तो, यह दोनों सहीम हो गए तो यह भी सहीम होई जा जाएगे, V equal to IR, VL equal to IXL, VC equal to IXC, I तो दोनों में सहीम होगा, तो अगर VL और VC सहीम है, तो XL और XC भी सहीम हो जाएगे, तब तो Z minimum हो जाएगा, मतलब इसका net effective resistance जैसा term, जो की current को रोकने वाला term है, वो minimum हो जाएगा, इसमें से current काफी बढ़ जाएगा, यह condition में current यहाँ पे क काफी बढ़ जाएगा, वो condition ने resonance की, resonance का मतलब physics में यही होता है, कि amplitude काफी बढ़ जाने, वो जो amplitude से oscillate कर रहा है, वो amplitude जब काफी बढ़ा हो जाए, जब बड़े-बड़े amplitude से oscillate करने लगे, तो वो condition resonance की condition है, ठीक है, मान लो, reality में resonance क्या होता है, real life में, मान लो, एक छोटा सा example बताओ, मेरी बात करूँ, तो में 8 standard में जब पढ़ रहा था, तब मेरे teacher जो मुझे maths पढ़ा रहे थे, वो मुझे बिल्कुल समझ नहीं आ रहा था, हाँ, तो होता ये था कि काफी अच्छा पढ़ा रहे थे, लेकिन मेरी समझ में वहाँ पे कुछ नहीं आ रहा था, हो सकता है कि वो जो frequency से बोल रहे है, वो frequency में समझ ही नहीं पा रहा हूँ, आपके साथ भी ऐसा होता होगा, फिर हुआ ये कि 8 स्टांडर्ड तो मेरा ऐसे ही निकल गया, फिर 9 स्टांडर्ड में जब सुरू के 2-3 मेनी यहीं चला, लेकिन आप्टर 2-3 मंथ कोई teacher आये, नहीं teacher, चुकि वो जो बोल रहे थे, वो मुझे अच्छे से समझ में आ रहा तो क्या मैं यह सोच सकता हूँ कि उसकी फ्रिक्वेंसी और मेरे फ्रिक्वेंसी मेच हो रही है, रेजोनन्स हो रहा है, बड़े-बड़े ऐंपलीट्यूट से उसीलेशन हो रहे है, तो मेरी समझ में कुछ ज़्यादा ही आ रहा है, मतलब यह रियालिटी के साथ कनेक्ट कर सकते हैं, तो रियालिटी में रेजोनन्स होता है, ऐसे होता है रेजोनन्स, तो यहाँ पर रेजोनन्स यह है कि बड़े जब एक्सेल और एक्सेसी दोनों सहीम हो जाएंगे, उस वक्त करंट काफी बढ़ जाएगा, वो होता है रेजोनन्स, तो मैं यहाँ पर कंडिशन लि मिलने वाले voltage दोनों सेम हो जाएगे, दूसरा में ये से भी लिखलू XL और XC दोनों सेम हो जाएगे, V equal to I XL, V C equal to I XC, I तो दोनों में कट जाएगा, चली, मैं ये भी लिख सकता हूँ कि Z, ये हो जाएगा minimum, current, ये हो जाएगा maximum, चली, सारा voltage जो है, वो resistance कोई मिलेगा, V L और V C तो 0 हो जाएगे, मतलब सेम हो जाएगे, नेट 0 हो जाएगा, तो सारा voltage जो है, वो resistance ही खा जाएगा, यहाँ पर मैं इसे सोच सकता हूँ कि XL equal to XC, XL मतलब omega L, XC मतलब 1 by omega C, तो यहाँ पर omega square equal to 1 by under root, sorry, 1 by LC, तो omega क्या मैं इसे लिख सकता हूँ, omega equal to 1 by under root LC, और अगर मैं frequency लिखना चाहूँ, तो frequency मैं इसे लिख सकता हूँ, omega equal to 2 by F होता है, तो 2 by को बेज़ दो सामने, यह हो जाएगा 2 by under root LC, और हाया न, तो मतलब यहाँ पर यह जो frequency मुझे मिली, वो है resonance frequency, चलो यह भी ठीक है, आप सोचो, कि शुरू-शुरू में जेड क्या होगा, तो मान लो, जेड वर्सिस frequency का यहाँ पर जो graph बताया है, graph समझो आप पहले, जेड वर्सिस frequency का graph जो यहाँ बताया है, शुरू-शुरू में frequency मान लो 0 है, 0 frequency पर क्या होगा, यह XL तो हो जाएगा omega L, रहाया न, तो यह तो हो जाएगा 0, क्योंकि omega ही 0 है, 2 pi fn, यह 0 है, Xc, यह हो जाएगा, शुरू-शुरू में infinite, क्योंकि XL मतलब 1 by 2 pi fc, 1 by omega c, अगर frequency ही 0 है, तो यह काफी बढ़ जाएगा, infinite हो जाएगा, और अपना z भी काफी बढ़ा मिलेगा, यह 0 है, लेकिन यह काफी बढ़ा है, तो z काफी बढ़ा मिलेगा, जब frequency छोटी है तो, तो शुरू-शुरू में z maximum है, फिर जैसे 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 frequency बढ़ती जाएगी, कही ना कहीं यह दोनों सहीम हो जाएगे, यह दोनों सहीम हो जाएगे, तो z minimum हो जाएगा, तो z दिरे-दिरे कम होता गया, फिर एसा हुआ कि frequency काफी बढ़ गई, तो XL काफी बढ़ जाएगा, यह तो 1 by 2 pi fc काफी कम हो जाएगा, लेकिन high frequency पे XL बढ़ जाएगा, तो z वापस बढ़ जाएगा, तो होता यह है कि जैसे जैसे frequency बढ़ाते हो, शुरू-शुरू में z maximum होता है, due to capacitor, capacitive reactant से यह maximum हो जाएगा, फिर कोई frequency पे यह दोनों सहीम हो जाएगे, तब तो यह minimum हो जाएगा, सिर्फ r बचेगा, और फिर high frequency पे XL काफी बढ़ जाएगा, inductive reactants काफी बढ़ जाएगा, तब यह कम हो जाएगा, लेकिन XL की वज़े से z वापस maximum हो जाएगा, तो जहाँ पे z minimum हो रहा है, वही तो है resonance, और वही resonance की वज़े से वहाँ पे current काफी बढ़ रहा है, देखो यह z, जैसे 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 जैसे, z maximum था current minimum हो जाएगा, z minimum हो आ, current maximum हो जाएगा, z वापस maximum हो, current वापस minimum हो जाएगा, तो जैसे जैसे frequency आगे change करते जाओ, z में मतलब इसके impedance में change होता जाएगा, मतलब current में change आएगा जहाँ पे z minimum हो जाएगा वहाँ पे current maximum हो जाएगा रहा यह न और जो frequency पे यह हो रहा है वो frequency हो जाएगी resonance frequency वहाँ करण्ट maximum मिलेगा और एक बात बताओ कि जहाँ पे यह maximum current जितना मिल रहा है maximum current by root 2 जहाँ पे होगा वहाँ पे भी दो frequency मिल रही है maximum current by root 2 जहाँ पे हो रहा है वहाँ पे भी दो frequency मिल रही है एक यहाँ पे एक यहाँ पे अगर यह frequency पे current यहाँ जो मिल रहा था वो current divide by root 2 जितना मिल रहा है अरे भाई यहाँ पे जो current मिल रहा था उसका root 2 जितना कम पावर हाफ हो जाएगा क्योंकि P proportional to I square होता है अगर current divided by root 2 है तो यहां root 2 का square कर लोगे तो power हाफ हो जाएगा और जहां पे power हाफ हो रहा है वो होगी half power frequency तब frequency at which power becomes half हो फिट्स maximum value या फिर आप इसा बोल सकते हो current यह 1 by root 2 जितना कम हो जाएगे उसे half power frequency और यह frequency के बीच का जो gap है यह यह हो जाएगा bandwidth सही है यह दोनों frequency के बीच का जो gap है वो gap हो जाएगा bandwidth चलिए अब यह half power frequency आपको याद रखनी है bandwidth आपको याद रखना है चलो यहां से आगे देखते है quality vector यह भी काफी अच्छा term है और यहां से question आ सकते है देखो quality vector क्या है हमने थोड़ी देर पेले यहां पे देखा कि current काफी maximum हो रहा है अब होता क्या है देखो थोड़ा समझो आपने radio तो चलाया होगा जब आप छोटे थे तब तो radio का थोड़ा बहुत तो जमाना था अभी भी अब तो mobile का इतना mobile का crazy है कि radio तो कोई सुनता ही नहीं है वो में पुराने वाले radio की बात कर रहा हूँ जब आप छोटे होगे तब आपके grandfather आपके जो दादा जी है वो शायद वो radio का यूज कर रहे हो सुनते हो तो बात लगे देखा हो तो आपने वहाँ पे क्या होता है वो radio में आगे वो बटन हो रहा है वो बटन को ऐसे ऐसे घुमाते जाते घुमाते जाते तो अलग-अलग channel पे वहाँ पे जैसे 92.7 ए, 98.3 ए, वहाँ पे वो frequency पे radio चलता है गाने चलते थे हम सब लोग सुनते आए है चलो वहाँ पे क्या होता है कि वो particular वो जो हम बटन एसे घुमाते थे मान लिजिए मैं यहाँ पे एक दो frequency लिख लेता हूँ आप बने रहे है मेरे साथ समझ में आ जाएगा देखो 92.7 मान लिजिए 93 53.5 मान लिजिए और 98.3 चलो एसे तीन frequency में ने यहाँ पे लिख लिए थोड़ा ध्यान से देखना जैसे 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 मान लिजिए मैं वो घुमाता जैसे वो में बटन घुमाता हूँ वहाँ पे capacitor का capacitance चेंज होता है या फिर inductor चेंज होता है पुराने जमाने में तो capacitor चेंज हो रहा था मतलब वो वर्क तो वो resonance frequency पे ही करता था capacitance चेंज होते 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 यह देखो resonance frequency यहाँ पे यह resonance frequency 92.7 तक पहुँच जाएगी मतलब यह current maximum हो जाएगा मतलब उसकी आवाज हमें कुछ ज़्यादा ही सुनाई देगी और हाया न वापस हमने capacitance चेंज किया capacitance चेंज किया capacitance चेंज किया capacitance चेंज किया वापस frequency resonance frequency जब 93.5 वाली जो current था वो बढ़ गया और हमें वो frequency में काफी अच्छी आवाज सुनाई दे रही है फिर capacitance चेंज हो गया 98.3 पे जाके रुका resonance frequency तो वहाँ करंट बढ़ गया और वो आवाजा में सुनाई दे रही है यहाँ पर आप देखो यह अगर मान लो 93.5 है तो यहाँ 93.2 या 93.2 यहाँ पर थोड़ी बढ़ जाएगी और यहाँ कहीं पर दूसरी कोई frequency होगी उसकी आवाज कम आ रही है क्योंकि current वहाँ पर कम है रेडियो स्टेशन वाले यह काफिक पास-पास वाली frequency की frequency वाली channel तो किसी को देते ही नहीं है जैसे 93.5 यहाँ पर दिया है तो 93.6 93.7, 93.8 यह frequency तो किसी को दी नहीं होगी जैसे 93.4 93.3, 93.2 93.1 एसे frequency किसी को देते ही नहीं है क्यों नहीं देते क्योंकि अगर वो frequency यहाँ पर आ रही है तो एक साथ दो तिन दो तिन आवाजे हमें सुनाई देगी ठीक है तो इसके लिए क्या होना चाहिए अगर मानलो यह frequency का ग्राफ है से आया होता यह frequency का ग्राफ तब तो यह frequency पर हमें इतनी ज़्यादा आवाज नहीं सुनाई देगी बलकि दूसरी frequency जो पास-पास है वो frequency की आवाजे भी इतनी सुनाई देगी तो यह होना जरूरी है कि हम जो frequency पर सुनना चाहते है वो frequency का current काफी बड़ा हो यह हमारे लिए काफी जरूरी है अगर वो ग्राफ बड़ा है तो हमें clearly सुनाई देगा और बाकी frequency पर जो आवाज आ रही है वो कम सुनाई देगी लेकिन अगर हमारा ग्राफ एसा हुआ तब तो मुश्किल है और frequency की आवाजे भी ज़्यादा सुनाई देगी यह वाली तो सुनाई देगी साथ में यह वाली थोड़ी कम तो कम लेकिन सुनाई देगी तो हमारे इच्छा क्या है कि वो particular frequency पर करन काफी बड़ा हो जाए तो यह ग्राफ जितना हो शके जितना हो शके उतना यह sharp बनना चाहिए अरे हाया न तो यह अपना ग्राफ कितना sharp है मतलब यह current कितना maximum है यह पता चलता है quality factor से समझ रहे हो अब तो यह पता लगता है quality factor से quality factor कुछ ऐसे ही define किया गया q equal to resonance frequency divide by bandwidth resonance frequency divide by bandwidth q क्योंकि देखों यहापे अगर यह bandwidth काफी कम है और resonance frequency काफी बड़ी है तब तो यह ऐसे हो जाएगा और आया न यह frequency बड़ी है bandwidth कम है तो वो q factor बड़ा है इसका मतलब वो frequency पे current काफी बड़ जाएगा हमें वो अच्छे से tuning हमें अच्छे से सुनाई देगा काफी बड़िया सुनाई देगा और हाया न तो bandwidth का एक formula आप ऐसा भी याद रखो fr by delta f दूसरा bandwidth sorry यह quality factor को quality factor का formula आपको ऐसा याद रखना है resonance frequency by bandwidth दूसरा quality factor को ऐसे भी define किया गया है quality factor को कि inductor को मिलने वाला voltage divide by resistance को मिलने वाला voltage रहा या न inductor को मिलने वाला voltage divide by resistance को मिलने वाला voltage यह भी quality factor ही दिखाएगा या तो फिर resonance time पे हाँ यह भी याद रखना हर वक्ष पे नहीं resonance के time पे भी resonance के time पे ही या तो आप ऐसे भी सोच सकते हो VC divide by VR क्योंकि जितना voltage inductor को मिलता है उतना ही voltage capacitance को मिलता है capacitor को मिलता है क्यों? क्योंकि यहाँ पे तो ऐसा होगा कि resonance पे सारा voltage जो है resistance ही खा जाएगा तो यह दोनों का voltage कोई matter ही नहीं करता है क्योंकि यह तो एक दूसरे को काट देंगे net voltage में तो सिर्फ resistance को मिलेगा चलिए मान लीजिए यह 100 का है तो इसको 100 मिल जाएगा अब इसको 300 मिले इसको 300 मिले उससे कोई दिक्कत नहीं है लेकिन अगर यहां पे voltage इसे ज़्यादा मिल गए तो current यहां से ज़्यादा flow करेगा और हाया न current यहां से भी ज़्यादा flow करेगा और current ज़्यादा flow करें वो तो अच्छी बात है तो एक ऐसे भी define किया गया है कि resistance को जितना voltage मिल रहा है उसके comparatively inductor या तो capacitor को कितना ज़्यादा voltage मिल रहा है उतना ज़्यादा current वहां से पास होगा आया न current ज़्यादा पास कराएगा चलो यहां पे क्या मैं इसे भी सोच सकता हूँ कि XL divide by R XL को क्या मैं इसे भी लिख सकता हूँ omega L अरे VL equal to IXL और नीचे VR equal to IR तो II तो दोनों में कट जाएगा अरे हाई या न XL divide by R R जितना छोटा होगा अपना resistance जितना छोटा होगा current उतना ही ज़्यादा होगा क्योंकि net impedance तो R पे ही depend है यहां पे resistance जितना छोटा होगा resistance जितना छोटा होगा current उतना ज़्यादा बढ़ जाएगा और Q फेक्टर भी बढ़ जाएगा क्योंकि जितना current ज़्यादा उतना Q फेक्टर ज़्यादा यह बात तो सही है तो V equal to IXL IR II तो कट जाएगा तो R जितना छोटा Q उतना बढ़ा और Q जितना बढ़ा मतलब वो tuning करने के लिए अच्छी बात है omega L divided by R चली omega की जगह तो मैं लिख सकता हो 1 by under root LC तो 1 by under root LC यह मैंने लिखा omega की जगह पे यहाँ R और L तो जिसे थे वेसे ही है एक बार root L रूट L यहाँ पे कट जाएगा देखो root L रूट L कट जाएगा यह हो जाएगा 1 by R under root L by C चली या तो मैं XC divide by R कर लू क्योंकि यहाँ पे VC माने I into XC by I into R I I तो कट जाएगा तो भी हो जाएगा XC की जगह पे मैं लिख सकता हूँ 1 by omega C तो यह हो जाएगा R into omega into C omega की जगह पे 1 by under root LC तो यहाँ पे नीचे बचेगा R C और यह LC चला जाएगा उपर 1 by omega omega की जगह 1 by under root LC लिखा तो CC कट जाएगा यह वापस वही आ जाएगा 1 by R under root L by C सही है भई और यहाँ पे एक sharpness मतलब यह sharp कितना है quality factor जितना बढ़ा होगा यह ग्राफ की sharpness भी उतनी बढ़ जाएगी अगर मानलो resistance बढ़ा है तब तो current काफी कम पास होगा sharpness काफी कम होगी मानलो resistance छोटा है तो महाँ पे current काफी बढ़ जाएगा sharpness काफी बढ़ जाएगी तो quality vector जितना बड़ा sharpness उतनी ज़्यादा चलो देखो यहाँ पे एक question है a capacitor, resistor and 40 mH inductor are connected in series to an AC source of frequency 60 Hz चली यहाँ पे frequency 60 Hz है और यह capacitor एक inductor और resistance यहाँ पे connect कर दिया है calculate the capacitance of the capacitor if current is in phase with voltage चलो तो current और voltage दोनों एक ही phase में है इसका मतलब तो आप चानते ही हो current और voltage अगर दोनों एक phase में है अगर RLC circuit में यह आई और अगर net voltage यहाँ पे आ रहा है net voltage यहाँ पे आ रहा है तब तो यह बात तो पक्की है कि VL और VC यह दोनों same हो जाएगे अगर VL और VC दोनों same हो गए तभी तो net voltage और net current दोनों same phase में हो जाएगे यहाँ पे भी देखो इंडक्टर को मिलने वाला voltage कैपैसिटर को मिलने वाला voltage दोनों same दे दिया मतलब यह दोनों एक दूसरे को काट देंगे net voltage अपना current के साथ phase में होगा दोनों same phase में हो जाएगे मतलब सारा voltage resistance को मिल जाएगा और यहाँ पे resonance हो रहा है और अगर resonance हो रहा है तो omega equal to 1 by under root LC तो मैं लिखी सकता हूँ यहाँ पे आपको L की value दी है तो C की तो आप निकाली सकते हो frequency आपको पता है 60 Hz देखो यहाँ पे दी है frequency तो 2 pi F कर लेना और यहाँ पे C को आप subject बना तो हो जाएगा दूसरी बात also find the reading of voltmeter and emitter voltmeter तो यह voltmeter तो पूरा voltage resistance को मिलेगा तो voltage तो 110 E होगा V3 क्योंकि यह 300, 300 तो एक दूसरे को काट देंगे opposite direction में है तो तो net voltmeter जो resistance के साथ connected है वो पूरा voltage वही खा जाएगा वो resistance को मिलेगा 110 volt आया समझ में भई कहां से हमें पता चला की resonance हो रहा है दो बातों से पता चला पहला यह figure से कि इसे 300 इसे 300 तो यह inductor और capacitor को मिलने वाले voltage जब सेम हो तब यह resonance की condition ही है और यहाँ पे last में बताए current is in phase with voltage मतलब दोनों same phase में है तो यह दोनों दूसरे को काट रहे होगे वहाँ से भी पता चल जाएगा तब तो सारा voltage यह resistance खा जाएगा मतलब इसका voltmeter 110 volt बताएगा resonance frequency हमें पता है तो resonance frequency पता है L पता है तो C तो पता चली जाएगा और अगर हमें net current निकालना है तो net current माने net voltage यह 300 300 का तो कोई रोल है यह नहीं net voltage मतलब 110 और net impedance impedance में भी XL और XC एक दूसरे को काट देंगे मैंने फोड़ी देर पहले ही बात की थी सिर्फ बचेगा R तो 220 तो यह हो जाएगा 1 by 2 0.5 amp कोई टॉप सवाल नहीं था आसान था हाँ मैंने आपको तरीका बता दिये अब आप कुछ से कर लेना चलो एक और बात देखो यहाँ पे एक और नया question a coil a capacitor and an AC source of RMS voltage 24 volt are connected in series by varying the frequency of source maximum RMS current 6 ampere is observed चलिए तो हुआ यह की भाई एक कोईल है एक capacitor है यह दोनो हमने AC source के साथ connected किये और वहाँ पे frequency अलग-अलग करते जा रहे थे वहाँ पे इसा हुआ कि maximum RMS current 6 ampere मिल रहा है अब देखो यहाँ पे थोड़ा conceptual बात यह है कि यह coil coil inductor की तरह भी behave करती है वो resistor की तरह भी behave करती है चलिए ठीक है यह बात एक दो lecture पहले के एक वीडियो में हमने की थी अगर आपको कोई confusion है तो वहाँ पे देख लो यहाँ पे वो discuss करने जाएगे तो थोड़ा time चला जाएगा बोरो जाओगे आप चलिए तो में यहां maximum rms current 6 ampere current जब maximum होता है तब resonance की condition होती है कहीं पे question में आप सुन लो तो यह बात ध्यान रखो कि कभी भी current maximum बताया है तो resonance की condition ही ले लेनी है तो यहाँ पे सारा voltage resistance को मिल जाएगा और net impedance P.A. में पता चल जाएगा क्या यहाँ पे में से लिख सकता हूँ i max equal to vr क्योंकि सारा voltage resistance को ही मिलेगा और यहाँ पे z अब net zb net resistance होगा vr24 z की जगह में सिर्फ r लिख सकता हूँ और यह maximum current मिल रहा था 6 equal to 24 by R तो क्या net resistance यह क्योंका resistance 6 फूर्जा 24 फूर ओहम मिलेगा और इसमें तो कोई दिक्कत है ही नहीं चली तो यह क्योंका resistance फूर ओहम था और जब ऐसे करण पास हो रहा था तब यह inductor जैसे बहेव कर रहा था XL axis सेम हो गए चली तब भी वो resistance तो उसमें था ही लेकिन current change होने की वज़े से वो उसमें current को oppose करने वाला magnetic field की वज़े से oppose करने वाला part जो inductor inductive reactance की तरह भी हो कर रहा था चलो ठीक है अरे भाई यह जो coil थी तो कोई ideal coil नहीं थी तो वहाँ पे जब DC करण सोरी AC करण पास हो रहा था तब भी वो resistance तो उसमें था लेकिन current जो change होने वाला था current जो change हो रहा था उसकी वज़े से inductor में EMF इंड यूज हो रहा था वो उसको generate जो कर रहा था उसी को oppose कर रहा था वहाँ पे XL तो वही होता है current को oppose करने वाला part वो भी यहाँ पे था तो यहाँ पे resistance और inductive reactance दोनों एक ही coil में थे और उसमें भी XL और XC दोनों सेम हो गए मतलब resonance हो गया maximum current इतना पास हो रहा था चलिए अब वहाँ पे आगे बताया है if this coil is connect battery of PMF 12 volt अब हमने connect कर दिया DC source के साथ अब तो कोई XL XC का तो कोई सवाल ही नहीं है और वहाँ भी यहसा बताया है कि internal resistance हो रहा हम calculate the current through coil अब तो भाई कोई खास बात नहीं है अब तो DC current हम जैसे current electricity में calculate कर रहे थे बिलकुल I equal to V by R चलिए V यहाँ पे है 12 और net resistance coil का तो ही 4 कोई का तो मिला है 4 और उसका internal resistance भी 4 हम है अरे cell का internal resistance 4 हम है और यहाँ पे जो हमारी अमरी कोई थी उसका resistance भी 4 हम था तो अब इतना current दूसरी condition में पास होगा चलिए एक और बात a series LCR circuit L हमें बताया है C हमें बताया है R हमें बताया है voltage हमें बताया है source frequency for which current maximum तो यह frequency पता लगानी है current जब maximum हो रहा है तब तब की frequency का formula तो में पता है 1 by 2 pi under root LC अब हमें L पता है हमें C पता है तो यह frequency निकालना कोई बड़ी बात नहीं है दूसरा Q factor Q factor का formula 1 by R under root L by C तो R, L, C सब कुछ पता है तो Q factor भी निकाल सकते हैं एक और बात कभी-कभी आप फस जाओगे resonance frequency और bandwidth दिया है तो Q factor का formula आपको याद होना चाहिए चलिए अगर वीडियो पसंद आया है तो like और subscribe करना मत भूलना दोस्तों के साथ share करो चलिए मिलते हैं फिर अगले वीडियो में थेंक्यू दोस्तों चलिए गोस्तों और बात कपश हो चलिए दोस्तों आपको जगे चलिए टोस्तों